Hello guys, good morning to all of you. आज का हमारा टॉपिक है payment_under_GST। यानी देखो, जो टैक्स हमने अभी तक कैलकुलेट किया कि GST में आपने अपनी सेल्फ असेसमेंट की, उसको रिटर्न में फाइल कर दिया, अब वो टैक्स आपको डिपार्टमेंट को देना भी पड़ेगा, सबमिट भी करवाना पड़ेगा। यानी आपको वो क्या करना पड़ेगा, जो GST आपने कैलकुलेट किया है उसको डिपार्टमेंट को पे करना पड़ेगा। और उसी पेमेंट से रिलेटेड जितने भी GST के Provisions अप्लाई होते हैं उन्हीं को डिस्कस करेंगे हम थ्रू आउट दिस चैप्टर। सबसे पहले बात करते हैं GST पेमेंट होती कैसे है। तो देखो, GST की पेमेंट का मेन वे है इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट। यानी मेनली जो मेन फोकस है आपका GST का वो क्या है कि आप जितनी भी टैक्स की पेमेंट करोगे वो सारी की सारी इलेक्ट्रॉनिक वे में करोगे, यानी ई पेमेंट्स करोगे, आप कैश नहीं दे सकते। बट हमारे जो स्मॉल असेसीज हैं जिनकी टैक्स की अमाउंट स्मॉल होती है उनको रिलैक्सेशन भी दी गई है कि अगर आपकी एक टैक्स पीरियड की जो टैक्स की अमाउंट है वो दस हज़ार से कम है तो उस केस में आप कैश का यूज़ या ओवर द काउंटर पेमेंट भी कर सकते हो। यानी पेमेंट ऑफ टैक्स का मतलब है कि आप GST की को, जो आपने GST कैलकुलेट किया है उस GST को डिपार्टमेंट को पे कर रहे हो। अब उस GST को पे करने के दो तरीके हैं, या तो आप उसे ओवर द काउंटर दे दो, यानी काउंटर पर जाकर पैसे दे दो, चाहे वो चेक के थ्रू दो चाहे कैश दो, या फिर आप इलेक्ट्रॉनिक वे में करो। बट जो हमारा GST है उसका मेन फोकस है इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट्स को प्रमोट करना। तो वो हमेशा ये क्या कहता है कि आप क्या करोगे, पेमेंट इलेक्ट्रॉनिक वे में ही करोगे। बट स्टिल क्योंकि कुछ असेसी स्मॉल हैं तो उनके लिए ये चीज़ रखी गई है कि अगर एक टैक्स पीरियड में आपका टैक्स जो है दस हज़ार से कम है तो उस केस में आप ओवर द काउंटर पेमेंट भी कर सकते हो। जो ये पेमेंट होगी वो किसी भी रिगार्डिंग हो सकती है, यानी हम मेनली बात कर रहे हैं कि आपको टैक्स पे करना हो, बट ज़रूरी नहीं है कि आप जो GST में पेमेंट करते हो वो सिर्फ टैक्स हो। क्या-क्या हो सकता है, आप GST के अंदर पे कर सकते हो टैक्स, सेकेंडली आप पे कर सकते हो इंटरेस्ट, कि अगर आपने, जैसे हमने कई बार किया है कि आपने यहाँ तक पेमेंट नहीं दी तो आपको बाद में उस पैसे को विद इंटरेस्ट देना पड़ेगा, यानी आप लेट पेमेंट करते हो तो वो इंटरेस्ट भी हो सकता है इस पेमेंट में। थर्डली कोई पेनल्टी आपके ऊपर GST के अंदर लगी है वो भी हो सकती है। कोई फीस आपने भरी है किसी रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए, कोई भी फॉर्म के लिए, वो हो सकती है, या कोई और पेमेंट भी हो सकती है। यानी हम जब बात कर रहे हैं GST की पेमेंट की तो हम सिर्फ टैक्स की बात नहीं कर रहे हैं, कोई भी अमाउंट जो आपको G C G S T Act के अंदर, GST के अंदर आपको पे करना है वो सारा का सारा यहाँ पर इंक्लूडेड होगा।
और जो भी ये सारी पेमेंट है इसको करने के लिए डिपार्टमेंट क्या करेगा? देखो हमने ये बोल दिया कैश ले लो, दस हज़ार तक है, उससे ऊपर है तो ई पेमेंट ले लो। बट क्या ऐसे होगा कि आपने डेबिट कार्ड यूज़ किया, डायरेक्ट उनके पास ऐसे पैसे चले गए और पेमेंट हो गई? कभी भी GST डिपार्टमेंट को आप ऐसे सीधी पेमेंट नहीं करते। जो भी यहाँ पर पेमेंट होगी, चाहे वो टैक्स के रिगार्डिंग हो, इंटरेस्ट के रिगार्डिंग हो, पेनल्टी, फीस या कोई भी और अमाउंट, कोई भी पेमेंट चाहे आपको क्यों ना करनी हो, उसके लिए कुछ रजिस्टर्स मेंटेन होते हैं। यानी जब भी कोई पर्सन क्या करेगा, GST पोर्टल पर अपने आप को रजिस्टर करवाता है, उसको रजिस्टर होते ही तीन अकाउंट उसके खुल जाते हैं। एक Electronic Cash ledger, दूसरा Electronic Credit ledger and thirdly Electronic Liability Register. तीनों की बात करेंगे हम, ये क्या होते हैं डिटेल में बात करेंगे, बट उससे पहले एक और पॉइंट वो है कि हम बात करने जा रहे हैं यहाँ पर कि आपको GST को पे करना है और वो GST को आप रिटर्न के अकॉर्डिंग पे करोगे, लेकिन उसको पे करोगे कब तक? ये बात वैसे मैंने आपको पहले भी बताई थी कि जब भी आपको कोई रिटर्न फाइल करनी होती है तो जो रिटर्न फाइल करने की लास्ट डेट होती है वही डेट आपकी टैक्स को पे करने की भी लास्ट डेट होती है। यानी ऐसा नहीं है रिटर्न आप इस महीने में में भरोगे पिछले महीने की और पेमेंट उससे अगले में करोगे। जो आपकी पर्टिकुलर मंथ की रिटर्न भरने की लास्ट डेट है वही डेट आपकी पेमेंट भरने की भी लास्ट डेट होती है। जैसे हमने बात की थी मंथली रिटर्न, तो मंथली रिटर्न कब फाइल करनी होती है? जिस मंथ से वो रिलेटेड है उससे नेक्स्ट मंथ की ट्वेंटी तक, तो पेमेंट की लास्ट डेट भी क्या होगी? नेक्स्ट मंथ की ट्वेंटीथ। ठीक उसी तरीके से मान लो आपको टीडीएस की रिटर्न भरनी है, तो टीडीएस की रिटर्न भरने की डेट क्या होती है? नेक्स्ट मंथ की टेंथ तक, तो यहाँ पर पेमेंट करने की भी लास्ट डेट क्या होगी? Tenth of next month. Composition scheme holder होता है आपका, कंपोजिशन स्कीम होल्डर को क्वार्टर ख़त्म होने के बाद जो नेक्स्ट मंथ होगा उसके एटीन्थ तक अपनी रिटर्न भरनी होती है, तो एटीन्थ ऑफ नेक्स्ट मंथ या फिर कह लो आफ्टर एंड ऑफ क्वार्टर जो एटीन्थ आएगी वो लास्ट डेट मानी जाएगी किसकी? पेमेंट की भी। यानी जो भी GST के अंदर पेमेंट होगी, चाहे इनमें से किसी भी चीज़ की क्यों ना हो, उसको भरने की लास्ट डेट वो होगी जो कि उस पर्टिकुलर चीज़ से रिटर्न भरने की लास्ट डेट थी। और इन सब चीज़ों की पेमेंट की जाएगी through electronic cash ledger, credit ledger and electronic liability register. अब इनकी बात करते हैं थोड़ा डिटेल में।
देखो क्या होगा, जैसे ही आप GST पर रजिस्टर करोगे तो जो आपका डैशबोर्ड होगा, यानी जो आपका लॉगिन करने के बाद जो आपका पेज होगा, उसके ऊपर ऑटोमेटिकली ये तीनों अकाउंट आपके ओपन हो जाते हैं। Electronic Cash ledger क्या बताएगा, वो ये चीज़ें बताएगा कि आपने कितना कैश जमा करवाया और उसमें से कितना किस चीज़ के लिए यूज़ हुआ। Electronic Credit ledger बताएगा कि आपके पास इनपुट Tax क्रेडिट था कितना और उसमें से आपने कितना यूज़ किया। और Electronic Liability Register आपका बताएगा कि टोटल आपकी लायबिलिटी बनती कितनी थी और उनमें से कितनी आप डिस्चार्ज कर चुके हो, कितनी पे कर चुके हो। यानी देखो पेमेंट कैसे होगी डिपार्टमेंट को, उसके प्रोसीजर को हम बाद में डिस्कस करेंगे कि कैसे चालान बनेगा, कैसे पेमेंट होगी डिपार्टमेंट के पास जाएगी। पर जो भी पेमेंट आप गवर्नमेंट के को कर दोगे, गवर्नमेंट को पे करने के बाद आपने क्या किया, मान लो दस हज़ार रुपये गवर्नमेंट को एज अ टैक्स पे किए हैं, तो वो दस हज़ार गवर्नमेंट के पास जैसे ही जाएंगे उसकी इन्फॉर्मेशन आपके GST पोर्टल पे जाएगी, उनके पास जाएगी कि इनके दस हज़ार रुपये जब आए हैं तो वो दस हज़ार आपके Electronic Cash ledger में चले जाएंगे कि इन्होंने दस हज़ार रुपये सबमिट किए हैं इस वजह से। फिर क्या होगी, Electronic Liability Register में से वो पेमेंट काट दी जाएगी कि हाँ इन्होंने इसकी पेमेंट कर दी है। एक बार तो क्रेडिट में लिख देंगे आपके कि आपके दस हज़ार रुपये आए हैं, फिर साथ में ही जि-, जिस चीज़ के लिए यूज़ हुआ है, इन्होंने छः हज़ार इंटरेस्ट भरा है, दो हज़ार की पेनल्टी भरी है, और वो दस हज़ार करके वो अकाउंट क्लोज कर देंगे। यानी जो पैसा आप जमा करवाओगे वो Electronic Cash ledger में जाता है, जो आपके पास आईटीसी की इन्फॉर्मेशन होती है वो Electronic Credit ledger में जाती है, और जितनी आपकी टोटल liability बनती है, कहाँ से कितनी बनती है, उन सब की इन्फॉर्मेशन इस रजिस्टर में मेंटेन होती है। तीनों के रिगार्डिंग ही काफ़ी Provisions हैं, एक एक करके बात करते हैं सबकी डिटेल में। देखो अभी तक अगर आपको ये लेजर्स के बारे में कुछ भी समझ नहीं आया है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, हमें पता है कि लेजर्स क्या होते हैं। यानी एक अकाउंट होता है जिसमें उस पर्सन के पास से क्या आया क्या गया, सब कुछ इन्फॉर्मेशन उसके रिगार्डिंग रिकॉर्ड होती है कि कितना उससे लेना है कितना देना है, सब कुछ उसके अंदर रिकॉर्ड है। ये लेजर है किस चीज़ का? ये कैश लेजर है जो कि इलेक्ट्रॉनिक वे में मेंटेन किया जा रहा है। अब जैसे पेटीएम यूज़ किया होगा सबने, पेटीएम का वॉलेट होता है, उस वॉलेट में क्या दिखता है कि आपने कितने पैसे बैंक अकाउंट में से उसमें जमा किए और उसमें से फिर जितने यूज़ करते जाते हो वो डिडक्ट होते जाते हैं। ठीक उसी तरीके से ये आपके GST पोर्टल पर बना हुआ GST की पेमेंट के लिए आपका वॉलेट है। जितना भी पैसा आप जमा करवाओगे वो सारा इसके क्रेडिट में चला जाएगा कि इतना पैसा आपका जमा हो गया। फिर जब उस पैसे को यूज़ करोगे किसी भी चीज़ की पेमेंट करने के लिए, चाहे वो इंटरेस्ट हो, टैक्स हो, पेनल्टी हो, फीस हो या कोई भी पेमेंट और हो, जब उनके लिए इसको यूज़ करोगे तो फिर उस टाइम ये आपका अकाउंट डेबिट हो जाएगा। कि दस हज़ार आपके आए थे, उसमें से अगर आपने चार हज़ार यूज़ कर लिए तो चार हज़ार डेबिट हो गए, अब आपके छः हज़ार क्रेडिट बचा हुआ है। फिर इसको यूज़ कर लोगे अनटिल लास्ट तक ये पूरा आप यूज़ कर सकते हो। यानी electronic cash ledger is like an electronic wallet. एक इलेक्ट्रॉनिक वॉलेट है आपका जिसमें जो टैक्स पेयर है अपनी मनी को डिपॉजिट करवाता है, उसको ऐड करता है ताकि वो क्या कर सके, GST के अंदर उसकी जितनी भी पेमेंट बनती है, चाहे as a tax, interest, penalty, late fee या किसी भी तरीके से वो उसको पे कर सके। जैसे ही आप GST में रजिस्टर होते हो आपका ये अकाउंट अपने आप ही ओपन हो जाता है और जो ये आपका कैश लेजर है वो मेंटेन होता है in form GST PMT zero five में, यानी इस फॉर्म में आपका ये अकाउंट क्रिएट होगा जिसमें सारी एंट्री रिकॉर्ड होगी। अब बात कर लेते हैं इसके Provisions की, ही कौन-कौन से Provisions हैं आपके जो अप्लाई होते हैं आपके किस पे, Electronic Cash ledger में। फर्स्ट, क्रेडिट एंड डेबिट, कि Electronic Cash ledger में क्या-क्या चीज़ें क्रेडिट होंगी और क्या-क्या चीज़ें डेबिट होंगी। तो जो भी पैसा आप जमा करवाओगे, द अमाउंट डिपॉजिटेड, चाहे वो टैक्स के लिए, चाहे इंटरेस्ट के लिए, पेनल्टी के लिए या किसी भी तरीके से, वो यहाँ पर होगा क्रेडिट। और जब उसी पेमेंट, उसी जमा किए हुए अमाउंट को आप यूज़ करोगे पेमेंट करने के लिए, चाहे वो पेमेंट टैक्स की की हो, इंटरेस्ट की की हो, पेनल्टी की, फ़ी की या किसी भी चीज़ की, तो वो होगा आपका debit. Secondly, mode, mode use for making deposit, यानी आपको कैश लेजर में पैसा जमा करवाना है तो वो आप कैसे जमा करवा सकते हो, क्या मोड होगा उसको डिपॉजिट करवाने का। जब हमने चैप्टर की स्टार्टिंग की तभी हमने क्या बोला था कि अगर आप स्मॉल असेसी हो तो उस केस में, यानी आपकी अगर जो अमाउंट है वो दस हज़ार तक है, अप टू टेन थाउजेंड है, तो उस केस में आप ओवर द काउंटर पेमेंट कर सकते हो, यानी ओटीसी पेमेंट कर सकते हो, ओवर द काउंटर। अगर आपकी जो अमाउंट है दस हज़ार से ऊपर है तो उस केस में कंपलसरी आपको ई पेमेंट करनी होगी। जिसकी दस हज़ार तक है वो भी ई पेमेंट कर सकता है, लेकिन उसके पास ऑप्शन है वो चाहे तो ओवर द काउंटर भी यूज़ कर सकता है। लेकिन अगर आपकी अमाउंट मोर देन टेन थाउजेंड है तो आपको ई पेमेंट ही यूज़ करनी होगी। ई पेमेंट में आप चाहे तो इंटरनेट बैंकिंग यूज़ कर सकते हो, जो भी ऑथराइज बैंक आपका होगा उसके थ्रू आप इंटरनेट बैंकिंग कर सकते हो, क्रेडिट कार्ड का यूज़ कर सकते हो, डेबिट कार्ड का यूज़ कर सकते हो, आरटीजीएस करवा सकते हो या NEFT national electronic fund transfer भी कर सकते हो। यानी ई पेमेंट के लिए कोई भी मोड इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट का आप यूज़ कर सकते हो और अगर आप ओवर द काउंटर पेमेंट कर रहे हो तो उसके लिए आप कैश, चेक, डिमांड ड्राफ्ट इनका यूज़ कर सकते हो। अब एक और चीज़ है कि हमने वैसे तो ये क्राइटेरिया बना दिया कि दस हज़ार तक अगर आपकी पेमेंट है तो आप ओवर द काउंटर कर सकते हो और ई पेमेंट चाहो तो वो भी दे सकते हो, और उससे ऊपर होगा तो आपके लिए कंपलसरी है कि आपको ई पेमेंट करनी पड़ेगी। बट कुछ पर्सनस ऐसे हैं जिनकी पेमेंट चाहे कितनी भी क्यों ना हो वो बाय कैश पे कर सकते हैं, ओवर द काउंटर पे कर सकते हैं, यानी उनके ऊपर ये दस हज़ार की लिमिट अप्लाई नहीं होती। मेनली ऐसे दो पर्सन हैं जिनके ऊपर ये जो लिमिट है अप टू टेन थाउजेंड की ये अप्लाई नहीं होती। कौन कौन से? फर्स्टली गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, कि अगर क्या है गवर्नमेंट डिपार्टमेंट जो है पे कर रहा है पैसा, यानी जो टैक्स है वो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट दे रहा है, या कोई भी पर्सन जिसको गवर्नमेंट ने या कमिश्नर ने नोटिफाई किया हुआ है कि वो चाहे तो कितना भी पैसा कैश में दे सकता है, ऐसा हर person over the counter payment कर सकता है, चाहे उसकी टैक्स की अमाउंट कितनी भी हो। Secondly, officer authorised to make recovery. कैसी रिकवरी? कि कुछ पर्सन्स हैं जो क्या कर रहे हैं, टैक्स पे नहीं कर रही या उनकी आउटस्टैंडिंग ड्यूज़ पड़ी है पेनल्टी की या इंटरेस्ट की, तो कुछ ऑफिसर्स होते हैं जिनको ये ऑथराइजेशन होती है कि वो क्या करेंगे, जो पैसे नहीं दे रहे उनसे पैसे निकलवाएंगे, यानी उनसे पैसा रिकवर करेंगे। तो ऐसा हर पर्सन जो ऑफिस, ऐसा हर ऑफिसर जो क्या कर रहा है, अमाउंट रिकवर करवा रहा है, तो चाहे वो क्या करे, उस पर्टिकुलर पर्सन की कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी या फिर कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी जो उससे अटैच थी वो बेच रहा है या वैसे उससे पैसे निकलवा रहा है, तो जो वो पैसा निकलवाएगा उसको वो क्या करेगा, डिपार्टमेंट में जमा करेगा, तो उस पैसे की अमाउंट चाहे कितनी भी हो वो कैश में जमा करवाई जा सकती है। यानी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट या फिर कोई भी पर्सन जिसे कमिश्नर ने नोटिफाई किया हुआ है वो भी दस हज़ार से ऊपर की पेमेंट कैश में दे सकता है, या फिर जिनको ऑथराइज़ किया गया है कि वो रिकवरी करेंगे जितने टैक्स ड्यूज़ बचे हुए हैं या कोई भी ड्यूज़ बचे हुए हैं, वो भी अगर दस हज़ार से ऊपर की पेमेंट है फिर भी कैश में कर सकते हैं। थर्ड प्रोविज़न है हमारा utilization of amount available in electronic cash ledger, कि जो Electronic Cash ledger में हम पैसा पड़ा है उसका यूज़ किस किस चीज़ के लिए किया जा सकता है। तो देखो ये तो कैश है आपने जो जमा करवाया है, तो इसका यूज़ आप किसी भी चीज़ के लिए कर सकते हो, यानी टैक्स, फ़ी, पेनल्टी, इंटरेस्ट या कोई और ड्यू, किसी के लिए भी इसका यूज़ कर सकते हो। जो आपका ये Electronic Cash ledger है ये आपका स्पेसिफाई है अंडर सेक्शन forty nine. यानी सेक्शन 49 आपको बताता है Electronic Cash Ledger के बारे में, जिसमें जो भी पैसा आप जमा करवाओगे वो क्रेडिट होगा, जो भी उसमें से पेमेंट करोगे वो डेबिट हो जाएगी। इसमें जमा करवाने के लिए दस हज़ार तक का है तो आप ओवर द काउंटर भी यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज़ आपको ई पेमेंट करनी पड़ेगी। जो गवर्नमेंट के ऑथराइज पर्सन है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है या रिकवरी करने वाले ऑफिसर्स हैं, उनको, उनके ऊपर ये दस हज़ार की लिमिट अप्लाई नहीं होती। और इस पर्टिकुलर अमाउंट का यूज़ जो आपके कैश लेजर में पड़ी है, आप GST के अंदर किसी भी पेमेंट को करने के लिए कर सकते हो। ये था आपका Electronic Cash Ledger। अब बात करते हैं Electronic Credit Ledger के बारे में। Electronic Credit Ledger, तो देखो जैसे इसका नाम ही बता रहा है, ये एक ऐसा लेजर है जो किसका रिकॉर्ड रखेगा, क्रेडिट का। कौन सा क्रेडिट? इनपुट टैक्स क्रेडिट। यानी जो भी आप आईटीसी लेते हो, आप क्या करते हो, इनपुट पर टैक्स देते हो, फिर उसका आईटीसी मांगते हो कि हाँ हमने इतना इनपुट पर टैक्स दिया है तो हम एलिजिबल है इतने आईटीसी के लिए। फिर उस आईटीसी जो आपके पास पड़ा हुआ होता है, जब आपको अपने आउटपुट के ऊपर टैक्स देना होता है, आप उसको यूज़ करते हो कि इतना तो हमने पहले पे किया हुआ है, अब हम सिर्फ बचा हुआ पे करेंगे। यानी एक बार तो वो आपके पास आता है कि हमारा इतना आईटीसी बनता है, फिर उसमें से आप आईटीसी यूज़ करते हो। तो जैसे कैश था, एक बार आता है फिर यूज़ करते हो, ठीक उसी तरीके से Electronic Credit Ledger क्या है, एक इनपुट टैक्स क्रेडिट को रखने की जगह है जहाँ पर जो आएगा वो क्रेडिट हो जाएगा और जो यूज़ होगा वो डेबिट हो जाएगा। ठीक है, लेकिन कैश लेजर का यूज़ हम किसी भी चीज़ के लिए कर रहे थे, चाहे टैक्स पे करना हो, इंटरेस्ट पे करना हो, पेनल्टी फी कुछ भी देना हो, लेकिन इनपुट टैक्स क्रेडिट क्या है, आपको आउटपुट टैक्स को पे करते हुए जो सेट ऑफ मिलता है, यानी सिर्फ टैक्स के रिगार्डिंग। हमने कभी भी नहीं पढ़ा कि इन, आपको इंटरेस्ट देना है, पेनल्टी देनी है तो उसमें आप आईटीसी यूज़ कर लो। जो आपका इनपुट टैक्स क्रेडिट होगा, यानी जो भी Electronic Credit में लेजर पड़ा, Electronic Credit Ledger में आपका क्रेडिट पड़ा होगा, उसका यूज़ सिर्फ आप टैक्स ड्यूज़ को पे करने के लिए यूज़ कर सकते हो, किसी भी फी, इंटरेस्ट, पेनल्टी के लिए इसका यूज़ नहीं हो सकता। और जो आपका Electronic Credit Ledger है वो मेंटेन किया जाता है in form GST PMT zero two में। यानी Electronic Credit Ledger एक ऐसा लेजर है जो रिफ्लेक्ट करता है आईटीसी को कि आपको कितना इनपुट टैक्स क्रेडिट मिला है। जो आप अपनी मंथली रिटर्न भरते हो, इनवर्ड वाली भरते हो, जो उसमें जो आपने असेस किया है कि आपका इतना इनपुट टैक्स क्रेडिट बनता है, वो उस इस अकाउंट में क्रेडिट में चला जाएगा, यानी ये लेजर रिफ्लेक्ट करेगा। और जब आप अपने टैक्स को पे करोगे, जितना आप उसमें से आईटीसी यूज़ कर लोगे वो आपका डेबिट हो जाएगा। सिर्फ टैक्स की पेमेंट के लिए इसका यूज़ करोगे और इसको मेंटेन किया जाता है इन GST form GST PMT zero two में। अब बात कर लेते हैं Provisions की कि कौन-कौन से Provisions हैं आपके जो अप्लाई होते हैं On electronic credit ledger. First है हमारा डेबिट एंड क्रेडिट, कि क्या क्या चीज़ें डेबिट होंगी इसमें और क्या क्या चीज़ें क्रेडिट होंगी। तो देखो, दो चीज़ डेबिट होती हैं इसमें और दो ही चीज़ हैं जो क्रेडिट होती हैं। पहले क्रेडिट की बात करते हैं, एक साइड डेबिट लिख लेते हैं। तो देखो, जितना भी आप अपने मंथली रिटर्न भरोगे उसमें आपका सेल्फ असेस क्रेडिट होगा, यानी आप अपने आप सेल्फ असेस करोगे कि आपने इतना इनपुट पर टैक्स दिया है तो आपका इतना आईटीसी बनता है। जो भी आपका सेल्फ असेस टैक्स होगा वो आपके इसके अंदर क्रेडिट में चला जाएगा, यानी आईटीसी जो भी आपका सेल्फ असेस बनता होगा वो Electronic Credit ledger के क्रेडिट में चला जाएगा। जब आप उसी आईटीसी को यूज़ करोगे टैक्स की पेमेंट के लिए सेट ऑफ की तरह, वो चीज़ क्या हो जाएगी, डेबिट हो जाएगी। ठीक है। दूसरा, एक हमने पहले बात की थी कि अगर आपने कोई इनपुट खरीदा, उसके ऊपर टैक्स दिया तो आप उसका आईटीसी ले लेते हो, बट अगर उस इनपुट का यूज़ आप फर्दर एक्सपोर्ट के पर्पज़ से कर रहे हो तो एक्सपोर्ट क्योंकि ज़ीरो रेटेड टैक्स है, यानी टैक्स सप्लाई है, यानी जो आप एक्सपोर्ट करते हो उसके ऊपर GST नहीं लगता, तो अब उसके ऊपर GST नहीं लगता तो उस पर्टिकुलर सामान में जितना टैक्स आप पे कर चुके हो, यानी इनपुट को खरीदते हुए उस पर जितना भी आपने टैक्स दिया था उसका आप रिफंड क्लेम कर सकते हो। दोबारा बोल रही हूँ, जब भी क्या होता है, आपने कोई सामान परचेज़ किया, उसके परचेज़ को आपने करके उस पर अपनी फर्दर प्रोसेसिंग लगाई, उसका कुछ और बनाया और उसको अब आप एक्सपोर्ट कर रहे हो। एक्सपोर्ट ज़ीरो रेटेड सप्लाई है, उसके ऊपर GST नहीं लगता क्योंकि उसका कंजप्शन दूसरी कंट्री में होगा और GST हमारा डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है। तो हमने क्या कहा था, अब आपने इसका जो रॉ मटेरियल खरीदा था उस पर टैक्स दिया था परचेज करते हुए, अगर आप ये एक्सपोर्ट ना होके सिंपल सेल होती तो आपको यहाँ पर जितना टैक्स भरना होता उसमें से आप इस टैक्स का डिडक्शन ले लेते कि इतना हम पे कर चुके हैं, लेकिन एक्सपोर्ट पे तो आपको टैक्स देना ही नहीं है, फिर इसकी डिडक्शन कहाँ से लोगे। तो जो आपने इनपुट पर इसके एक्सपोर्ट से रिलेटेड टैक्स दे दिया होगा उसका आप रिफंड क्लेम कर सकते हो कि इसकी हमारे एक्सपोर्ट में यूज़ हो गया है तो जितना हमने इसके रिगार्डिंग इनपुट पर टैक्स दिया था वो हमें हमारा रिफंड किया जाए। तो अगर क्या है, आप रिफंड क्लेम करोगे, आपको रिफंड मिलेगा, इसका मतलब जो उस पर्टिकुलर के रिगार्डिंग आपने जो टैक्स पे किया था आपने उसको अपनी आईटीसी के तरीके से दिखाया होगा कि हमारे पास इतना आईटीसी आ गया है। अब आप उसका रिफंड क्लेम कर लोगे तो वो आपका आईटीसी तो चला जाएगा, आपको आपका पूरा पैसा रिफंड कर दिया गया है, तो उस पर्टिकुलर पैसे में आपका आईटीसी कहाँ से रह गया। तो अगर आपने आईटीसी वाप-, अपना पैसा वापस ले लिया, आपका आईटीसी वापस चला गया, यानी आपके आईटीसी जितना Electronic Credit ledger में आईटीसी दिख रहा होगा वो कम दिखेगा, यानी वो क्या हो जाएगा, डेबिट। यानी जितना भी एक रजिस्टर्ड पर्सन क्लेम करेगा रिफंड किसी भी अनयूटिलाइज अमाउंट का, वो हो जाएगा डेबिट। जैसे ही आपने क्लेम किया, चाहे आपको पूरा रिफंड हुआ हो या ना हुआ हो, एक बार डिपार्टमेंट आपके Electronic Credit ledger को डेबिट कर देगा पूरे अमाउंट से।
अब मान लो आपने जो क्लेम रिफंड क्लेम किया था वो दस हज़ार का था, ठीक है, बट डिपार्टमेंट को लगा आपका दस हज़ार का नहीं बनता, आपका तो आठ हज़ार का बनता है, उसने आपको आठ हज़ार का दिया। तो जब आपने एक बार दस हज़ार का मांगा होगा ना, एक बार वो आपके अमाउंट में पूरा दस हज़ार डेबिट कर देंगे, लेकिन फिर बाद में दिखा कि आठ ही हज़ार का देना है, इसका मतलब आपका दस हज़ार से डेबिट नहीं करना चाहिए था, आठ ही हज़ार से करना चाहिए था, लेकिन हम दस हज़ार से कर चुके हैं, तो अब क्या कर देंगे, दो हज़ार से क्रेडिट। यानी जो आप आईटीसी आप लेते हो मंथली रिटर्न में वो भी क्रेडिट होगा, और अगर आपका कोई रिफंड मिल रहा था जो कैंसिल हो गया है वो भी क्रेडिट होगा। और डेबिट क्या होगा, जब इस आईटीसी का यूज़ करोगे वो भी डेबिट होगा, या फिर आप कोई रिफंड क्लेम करोगे तो जैसे ही क्लेम करोगे वो भी डेबिट यहाँ पर हो जाएगा। सेकेंड प्रोविज़न है आपका utilization of amount available in electronic credit ledger. कि Electronic Credit ledger में जो अमाउंट है उसका यूज़ किस पर्पज़ से किया जा सकता है, तो Electronic Credit ledger में जितना भी अमाउंट पड़ा हुआ होता है उसका यूज़ सिर्फ टैक्स की पेमेंट के लिए किया जा सकता है और किसी भी पेमेंट के लिए इसका यूज़ नहीं हो सकता। इसके बाद थर्ड प्रोविज़न है हमारा procedure for utilization of amount, कि जो भी आपके पास पैसा पड़ा होगा Electronic Credit ledger में उसको किस तरीके से यूज़ किया जाएगा। वैसे तो जो ये प्रोसीजर है हम पहले पूरा डिस्कस कर चुके हैं। इस प्रोसीजर के अंदर दो चीज़ें कंसीडर होती हैं। First, sequence of utilization of ITC, कि किस सीक्वेंस में आईटीसी का यूज़ किया जाएगा, एंड सेकेंडली रेस्ट्रिक्शंस क्या हैं ऑफ यूटिलाइजेशन ऑफ आईटीसी। थोड़ा सा ब्रीफ में मैं बताऊंगी, अगर आपको डिटेल में विद एग्जांपल देखना है तो आपको पिछली वीडियो में मिल जाएगा। ये आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट की जो हमने वीडियोस की थी, जो लेक्चर डिस्कस किया था कि इनपुट टैक्स क्रेडिट कैसे यूटिलाइज होता है, वहाँ पर हमने इसको डिटेल में डिस्कस किया था। बट फिर भी एक बार थोड़ा सा कि फर्स्ट है आपका यूटिलाइजेशन ऑफ आईटीसी, कि आप आईटीसी को यूटिलाइज किस सीक्वेंस में करोगे। तो देखो, जो टैक्स हम पे करते हैं हमें आईटीसी उसी का मिलता है। अगर आपने आईजीएसटी पे किया होगा तो आपको जो आईटीसी मिला होगा आईजीएसटी का मिला होगा, सीजीएसटी पे किया होगा तो सीजीएसटी का मिला होगा। तो हम यही बात कर रहे हैं कि अगर आपके पास आईजीएसटी का आईटीसी पड़ा है तो उस आईजीएसटी के आईटीसी को आप किस किस टैक्स को पे करने के लिए यूज़ कर सकते हो। तो देखो, जो आईजीएसटी का जितना भी आईटीसी हमारे पास होता है उसका सबसे पहले तो यूज़ किया जाता है आईजीएसटी के लिए, यानी जो आईजीएसटी का इनपुट टैक्स क्रेडिट पड़ा है, जब हम आउटपुट पर टैक्स देंगे तो सबसे पहले तो हम सेट ऑफ ले सकते हैं इसका आईजीएसटी के लिए ही।
आईजीएसटी का सेट ऑफ लेने के बाद उसके बाद आप एसजीएसटी, सीजीएसटी या यूटीजीएसटी किसी के लिए भी इसका यूज़ कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। यानी अगर आपके पास जो सेट ऑफ पड़ा है, जो आईटीसी पड़ा है, आईजीएसटी का पड़ा है, तो आप उसका सेट ऑफ सबसे पहले आईजीएसटी के लिए लोगे, फिर आपके पास कुछ बच जाता है तो आप किसी के लिए भी इसका यूज़ कर सकते हो। सेकेंडली, अगर आपके पास जो आईटीसी का बैलेंस है वो सीजीएसटी का पड़ा है तो सीजीएसटी का जो बैलेंस है वो सबसे पहले यूज़ किया जाएगा आईजीएसटी के लिए और उसके बाद यूज़ किया जाएगा सीजीएसटी के लिए। एसजीएसटी या यूटीजीएसटी के लिए इसका यूज़ नहीं किया जा सकता। थर्डली, अगर आपके पास एसजीएसटी का बैलेंस पड़ा है आईटीसी का तो सबसे पहले इसका यूज़ होगा आईजीएसटी के लिए और फिर कुछ बच जाता है तो एसजीएसटी के लिए। एंड लास्टली, अगर आपके पास यूटीजीएसटी का कोई बैलेंस पड़ा है आईटीसी का तो सबसे पहले इसका यूज़ होगा आईजीएसटी के लिए और फिर कुछ बच जाता है तो यूटीजीएसटी के लिए। ठीक है, यानी आईजीएसटी सबसे पहले हर चीज़ का यूज़ किया जाता है आईजीएसटी को सेट ऑफ करने के लिए और फिर कुछ बचता है तो आईजीएसटी को तो किसी भी चीज़ के लिए यूज़ कर सकते हो और बाकी तीनों को सिर्फ उनके खुद के पर्पज़ के लिए यूज़ किया जा सकता है, किसी और के लिए नहीं। क्योंकि देखो जैसे सीजीएसटी है, सीजीएसटी सेंट्रल गवर्नमेंट का होता है तो वो उसका सेट ऑफ स्टेट गवर्नमेंट क्यों देगी, एसजीएसटी स्टेट गवर्नमेंट का है तो उस पर्पज़ से ये डिवीज़न रखा गया है कि आप क्या कर सकते हो, आईजीएसटी का किसी के लिए भी कर सकते हो बट बाकी का या तो आईजीएसटी के लिए या रिस्पेक्टिव खुद के लिए ही यूज़ किया जा सकता है। और जब तक आपका आईजीएसटी का बैलेंस पूरा यूज़ नहीं हो जाता, ख़त्म नहीं हो जाता, तब तक आप इनका यूज़ नहीं कर सकते। यानी अगर आपका आईजीएसटी का आईटीसी पड़ा है तो आप सीजीएसटी के आईटीसी का यूज़ नहीं कर सकते कि आपका सीजीएसटी के लिए आप सीजीएसटी का यूज़ कर लो कि आईटीसी का हमारा बचा रहेगा फिर फर्दर उन काम आ जाएगा। पहले आपको आईजीएसटी का पूरा यूज़ करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप बाकी आईटीसी का यूज़ कर सकते हो। सेकेंड बात है कि रेस्ट्रिक्शंस क्या हैं इसकी यूटिलाइजेशन पे, तो इसकी रेस्ट्रिक्शंस यही हैं कि सीजीएसटी पे रेस्ट्रिक्शन क्या है कि आप इसका S G S T, U T G S T के लिए यूज़ नहीं कर सकते। एस जी एस टी के ऊपर रेस्ट्रिक्शन क्या है कि आप इसका C G S T, U T G S T के लिए नहीं कर सकते, और यू टी जी एस टी के ऊपर रेस्ट्रिक्शन है कि आप इसका S G S T, C G S T के लिए नहीं कर सकते। सेकेंड रेस्ट्रिक्शन है कि जब तक आपका आई जी एस टी का अमाउंट पूरा यूज़ नहीं हो जाता तब तक आप बाकी अमाउंट यूज़ नहीं कर सकते। एंड थर्ड रेस्ट्रिक्शन है आपकी, थर्ड तो है ही नहीं, वो थर्ड यही थी कि एक है कि आप सी जी एस टी के बैलेंस को सिर्फ उसके लिए यूज़ कर सकते हो, एस जी एस टी को उसके लिए, एंड आप क्या कर सकते हो, एक का यूज़ कर ख़त्म होने के बाद ही बाकियों को यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट प्रोविज़न है आपका हम बात कर चुके हैं कि डेबिट क्रेडिट क्या होगा, फिर हमने बात की यूटिलाइज किसके लिए होगा, फिर हमने बात की प्रोसीजर की। इसका नेक्स्ट प्रोविज़न नहीं है। ये जो स्पेसिफाई है आपका वो स्पेसिफाई है सेक्शन 49 के सब सेक्शन 2 में। जो कैश लेजर था वो भी 49 सेक्शन में था, बट वो 49 सेक्शन के सब सेक्शन 1 में था, और जो आपका Electronic Credit Ledger है वो सब सेक्शन 2 में प्रेस्क्राइब है। अब हम बात करते हैं हमारे थर्ड पॉइंट की, that is electronic liability register. Electronic liability register यानी एक ऐसा रजिस्टर जो आपकी सारी लायबिलिटीज़ को रिकॉर्ड किए हुए हैं, यानी ये एक, एक ऐसा रजिस्टर है जिसको इलेक्ट्रॉनिक वे में रिको-, में बनाया जाता है, यानी फिजिकल फॉर्म में नहीं होता, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होता है। और इसमें जितनी भी आपकी लायबिलिटीज़ बनती हैं, जो भी आपको पे करना बनता है, चाहे टैक्स हो, इंटरेस्ट हो, पेनल्टी हो, फीस हो, जो भी हो, सारी liability आपकी इसके अंदर लिखी जाती हैं। जैसे ही एक टैक्स पेयर रजिस्टर्ड होता है GST नेटवर्क पे यानी GST पोर्टल पे, ऑटोमेटिकली उसका Electronic Liability Register जो है क्रिएट हो जाता है, ओपन हो जाता है और हर टाइम उसके डैशबोर्ड पर दिखाई देता है कि इस एट प्रेजेंट उसकी liability कितनी पेंडिंग है। कुछ Provisions हैं जो आपके अप्लाई होंगे इस Electronic Liability Register पे। तो फर्स्ट है आपका मेंटेनेंस, कि इसकी मेंटेनेंस जो है आपका जो ये रजिस्टर बनता है जिसमें आपकी सारी liability रिकॉर्ड की गई हैं, ये आपका मेंटेन किया जाता है इन GST form GST PMT 01 में। सेकंड है डेबिट एंड क्रेडिट, कि इसमें क्या चीज़ डेबिट की जाती है Electronic Liability Register में और क्या चीज़ क्रेडिट की जाती है। तो देखो जो हमने कैश लेजर पढ़ा, क्रेडिट लेजर पढ़ा, वहाँ पर तो जो सामान आ रहा था, जो चीज़ें आ रही थी वो क्रेडिट थी और बाकी चीज़ जब जा रही थी वो तो वो डेबिट हो रही थी। Liability Register में रिवर्स होगा, जो जो आपके एक्सपेंस हैं यानी जो जो आपका देना बनता है, liability आपकी बनती है, टैक्स है, इंटरेस्ट है, लेट फीस है, पेनल्टी है, जो इस पर्टिकुलर सेशन से रिलेटेड है, चाहे यानी चाहे आपने अपनी रिटर्न में खुद इनको कैलकुलेट किया है, चाहे प्रॉपर ऑफिसर ने बताई है, यानी कुछ हम खुद कैलकुलेट कर लेते हैं कि हमारा इतना बनता है, फिर प्रॉपर ऑफिसर खुद अपने, या फिर हम मान लो प्रोविजनल असेसमेंट हमने करवाई तो ऐसे में प्रॉपर ऑफिसर बताएगा आपकी कितनी बनती है, या फिर आपने अपनी मर्जी से कैलकुलेट करके बता दी, बाद में क्या मिला, मिसमैच मिला कि डिपार्टमेंट को लगता है कि आप जो liability बता रहे हो वो कम ज़्यादा बता रहे हो, या आपका कुछ भी इंटरेस्ट पेनल्टी बन गई, तो जो भी आपकी अमाउंट देनी बनती है, जो भी आपकी liability है, वो यहाँ पर एज अ डेबिट रिकॉर्ड की जाएगी। और उसी liability की जब आप पेमेंट कर दोगे, चाहे यूज़ करो उसके लिए क्रेडिट लेजर, चाहे यानी चाहे बाय डेबिटिंग क्रेडिट लेजर इसको पे करो, चाहे आप इसका यूज़ इसको पे करने के लिए कैश लेजर का यूज़ करो, यानी डेबिट करो कैश लेजर को या फिर जो अथॉरिटीज़ हैं, जो अपीलेट अथॉरिटी है, यानी मान लो जो आपका ट्रिब्यूनल बना हुआ है कि आपको लगता है आपकी जो टैक्स liability है वो ज़्यादा बताई जा रही है, डिपार्टमेंट गलत कैलकुलेट कर रहा है और आप उनके अगेंस्ट अपील कर देते हो, तो अगर ट्रिब्यूनल क्या कर देता है, अपील पे आपकी जो liability है वो डिक्रीज़ कर देता है, यानी उन्हें लगता है कि आप सही कह रहे हो, आप कितनी नहीं बनती है, और वो डिक्रीज़ कर देता है, तो उस डिक्रीज़ के करने की वजह से भी आपका जो अकाउंट है वो क्रेडिट किया जा सकता है। ये तो डेबिटिंग ही था, यानी आपका जो ये अकाउंट है ये डेबिट कब कब होगा, जब भी आपकी कोई चीज़ देनी बनती होगी तो ये डेबिट होगा, और जैसे ही आप उसे दे दोगे आप, या फिर अब वो देनी नहीं पड़ेगी आपको, वो रिलीफ मिल जाता है, तो उस केस में ये अकाउंट क्या है, क्रेडिट हो जाएगा। इसके बाद आपका थर्ड प्रोविज़न है डिस्चार्जिंग टैक्स liability, कि किस तरीके से ये हमने बोला ये इतनी सारी liability इनको डिस्चार्ज करना है, तो उनको किस तरीके से जो है डिस्चार्ज किया जाएगा। तो देखो मेनली तीन टाइप की लायबिलिटीज़ होती हैं। एक टैक्स ड्यूज़, यहाँ पर कौन से इंक्लूड होंगे, जो भी आपको टैक्स पे करना होगा अंडर CGST एक्ट, यानी सिर्फ जो आपका टैक्स है वो टैक्स ड्यूज़ में आता है। कुछ होते हैं अदर ड्यूज़, यानी जो टैक्स से अलग आपके ड्यूज़ बनते हैं, चाहे वो इंटरेस्ट है, फीस है, पेनल्टी है, वो आपकी अदर ड्यूज़ में आती हैं। और कुछ होते हैं और अमाउंट, यानी जो अगर आपके ऊपर प्रोसीडिंग स्टार्ट हो जाए तो आपके ऊपर पेनल्टी लगती है अंडर सेक्शन 73 या 74। तो ये तीन टाइप के ड्यूज़ होती हैं। तो इनका सीक्वेंस क्या होता है, कैसे इनको डिस्चार्ज किया जाता है। सबसे पहले अगर क्या है आपका पिछले टाइम का, यानी एक तो आप इस बार का टैक्स पे कर रहे हो, आपका पिछला कोई टैक्स पेंडिंग पड़ा है, चाहे वो टैक्स ड्यूज़ हो चाहे वो अदर ड्यूज़ हो, सबसे पहले उसको पे किया जाता है। वो जब पूरा पे हो चुका होता है उसके बाद करंट टैक्स पीरियड की जितने भी टैक्स ड्यूज़ या फिर अदर ड्यूज़ बनते हैं वो पे पे किए जाते हैं। एंड लास्टली अगर आपको सेक्शन सेवेंटी थ्री और सेवेंटी फोर के अंदर कोई पेनल्टी पे करनी है आप उसको पे करते हो। यानी डिस्चार्ज करने का सीक्वेंस क्या होता है, सबसे पहले प्रीवियस पीरियड के टैक्स ड्यूज़ और अदर ड्यूज़ दिए जाएंगे, उसके बाद करंट पीरियड के टैक्स और अदर ड्यूज़ दिए जाएंगे, एंड लास्टली सेक्शन 73 और 74 के अंदर जो पेमेंट बनती है वो दी जाएगी। Electronic liability register आपका प्रेस्क्राइब है सेक्शन 49 के सब सेक्शन 7 में, यानी एक ऐसा रजिस्टर जो आपकी सारी liability का रिकॉर्ड रखे हुए है, जो भी आपको पे करना होगा वो डेबिट में आएगा, जो पे कर दोगे आप पे नहीं करना पड़ेगा वो क्रेडिट में आएगा। इसको GST P M T zero one form form GST P M T zero one में मेंटेन किया जाता है और इसमें सबसे पहले प्रीवियस पीरियड के टैक्स यानी आपका पिछला वो पेंडिंग पड़ा है वो टैक्स वगैरह दोगे, फिर करंट पीरियड का और फिर इस सेक्शन 73 और 74 की पेनल्टी दोगे।
एक बार शॉर्ट में बात करती हूँ जो हमने आज पूरा डिस्कस किया। आज हमने बात की कि हमें क्या करनी होती है, GST के अंदर पेमेंट करनी है। अगर आपको GST में पेमेंट करनी है तो उस पेमेंट को करने के लिए तीन चीज़ों का यूज़ किया जाता है। एक electronic cash ledger, credit ledger and liability register. Cash ledger में आप कितना कैश जमा करवा रहे हो, कितना यूज़ कर रहे हो, उसका रिकॉर्ड होगा। क्रेडिट लेजर में जितना आप आईटीसी आपको मिला होगा और जितना यूज़ किया होगा उसका रिकॉर्ड होगा। और liability Register आपकी कितनी liability टोटल बनती है और उसमें से कितनी आप डिस्चार्ज कर चुके हो उस चीज़ का रिकॉर्ड रखा जाएगा। I hope यहाँ तक क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करेंगे GST पेमेंट की प्रोसेस के बारे में कि अगर आपको GST की पेमेंट करनी है तो उसका प्रोसीजर क्या होता है और कुछ Provisions जो एक्स्ट्रा भी हैं जो आपकी पेमेंट करते हुए अप्लाई होते हैं उनको भी डिस्कशन हम करेंगे। I hope आज का लेक्चर समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.